Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि shala darpan पोर्टल पर आपको किस प्रकार से subject teacher mapping आपको करनी है। इसके लिए आपको सबसे पहले shala darpan पोर्टल पर लॉगिन होना है। जैसे ही आप लॉगिन होंगे तो आपके जो मेन्यू है वो आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको रिजल्ट वाला जो आपका टैब है वहाँ पर आपको चले जाना है। जैसे ही आप रिजल्ट वाले टैब पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा, रिजल्ट एंट्री का, परीक्षा परिणाम प्रविष्टि का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो नीचे कुछ ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। वहां पर आपको subject teacher mapping, विषय अध्यापक मैपिंग का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस ऑप्शन के माध्यम से आपको subject teacher mapping आपको करनी है। चलिए यहाँ हम क्लिक करते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको चले आना है और यहाँ पर आपको आपका सेशन सेलेक्ट करना है 22-23। इसके बाद में आपको जो क्लास है वो सेलेक्ट करनी है। हर क्लास के लिए आपको subject teacher mapping करनी है। एक क्लास का हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं, क्लास टेंथ, और इसके बाद में इसका जो सेक्शन है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद गो पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप गो पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नीचे की तरफ आपके सभी जो सब्जेक्ट हैं जो क्लास टेंथ में चलते हैं वो आपको दिखाई देंगे। हर सब्जेक्ट के सामने आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर चलिए हिंदी का हम मैपिंग करते हैं तो यहाँ पर थ्री ए पर आपको क्लिक कर देना है और इसके बाद में जैसे आप थ्री ए पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो टीचर वन वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर, इस पर जब आप ड्रॉप डाउन विंडो पर क्लिक करेंगे तो आपके विद्यालय के जो समस्त जो टीचर हैं उनके नाम आपको यहाँ पर शो होंगे और उस नामों में से आपको जो भी आपका हिंदी का जो टीचर हैं जो पढ़ाते हैं वो नाम आपको सेलेक्ट कर देना है। और सेलेक्ट करने के बाद में आपको पुनः इसी प्रक्रिया के माध्यम से दूसरे सब्जेक्ट के लिए मैपिंग कर देनी है। जैसे इंग्लिश के लिए करेंगे तो वापस से आपको थ्री ए पर क्लिक कर देना है और उसके बाद में यहाँ पर जो सामने वाले जो ड्रॉप डाउन विंडो है यहाँ पर आकर के आपको पुनः आपकी जो ड्रॉप डाउन विंडो में जो टीचर्स के नाम दिखाई देंगे वो आपको सेलेक्ट कर देना है। और इसी प्रक्रिया से आपको हर सब्जेक्ट के लिए मैपिंग करनी है और लास्ट में मैपिंग करने के बाद में आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ही आपकी subject teacher mapping यहाँ पर सक्सेसफुली हो पाएगी। और इसी प्रक्रिया के माध्यम से आपको सभी क्लास के लिए, प्रत्येक क्लास के लिए आपको यह प्रक्रिया दोहरानी है और प्रत्येक क्लास में प्रत्येक सब्जेक्ट के जो टीचर हैं उनको आपको क्लास अलॉट करनी है, सब्जेक्ट अलॉट करनी है और इस प्रक्रिया के माध्यम से आपको subject teacher mapping करनी है।